हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का GULAB GURU computer smart class में। और जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हम लोग ms word बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं और ये पांचवी क्लास है, यानी पार्ट फाइव है। इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है Reference Tab के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी सीखने वाले हैं। अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हो तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि Reference Tab की एक एक बटन की जानकारी आप पूरे डिटेल में सीख जाओगे और दोबारा से कोई दूसरा वीडियो Reference Tab के ऊपर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप सभी का स्वागत है GULAB GURU computer smart class में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को यार लाइक कर दिया करो। बहुत मेहनत लगती है आप सभी के लिए वीडियो बनाने में, तो लाइक आप ज़रूर से कर दिया करो। और अगर आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हो, उनकी भी हेल्प करना चाहते हो, तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर उनके साथ करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने सिस्टम में जो है ms word को चालू करिए। विंडोज़ के साथ आर बटन दबाइए। ये जो रन कमांड खुलती है इसके अंदर आपको विन वर्ड लिखना होता है। इसके बाद जो है इसे ओके कर दीजिए या इंटर बटन से इंटर करोगे तो ये ms word जो है चालू हो जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग जो है इस वीडियो के अंदर रेफरेंसेस टैब के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी सीखेंगे। एक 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 बटन को कैसे आपको इस्तेमाल करना है पूरा मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि पेज लेआउट के ऊपर, इंसर्ट के ऊपर, होम टैब और ms word के पूरे परिचय के ऊपर मैंने पहले से ही वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है। पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। अगर आपने जो है इन पे वीडियो नहीं देखा है, यानी इससे पीछे वाले पार्ट को अगर आपने नहीं देखा है, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो। वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप ये सब भी वीडियो देख सकते हो, जिससे आपको page layout, insert, home tab इन सभी के बारे में भी जानकारी हो जाएगी। तो बात करते हैं Reference Tab के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जब आप जो है ms word में कोई ई बुक तैयार करते हो, कोई नोट्स तैयार करते हो, या फिर आप जो है लेखक हो, कोई कहानी, कोई फिल्म वगैरह एडिट करते हो, यहाँ पर लिखते हो, तो उस समय जो है यहाँ पर Reference Tab बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में होता है। तभी जो है हम अपने ई बुक का जो है टेबल ऑफ कंटेंट यहाँ पर लेकर आते हैं, फुट नोट, एंड नोट जो है इंसर्ट करा पाते हैं, कोई जो है कैप्शन यहाँ पर सिटीशन लगाना हो वो लगा पाते हैं, बिब्लियोग्राफी वगैरह ऐड करते हैं, cross reference, figure of speech, ये सारी की सारी चीज़ें जो है हमारे उनमें काम आती है। तो कैसे आपको इनको इस्तेमाल करना है पूरा प्रैक्टिकली मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि जो है मैंने वो सब चीज़ें तैयार के रखी करके रखी है। बस आपको बारी बारी से समझाना है कि कैसे क्या करना है। देखिए, आप सभी की सहूलियत के लिए मैंने यहाँ पर पहले से ही एक ई बुक तैयार कर रखी है जो कि कंप्यूटर Fundamental को लेकर है। बस जनरली मैं आप सभी को समझाने के लिए बस यहाँ पर जो है इसको बनाया हूँ। वैसे देखिए यहाँ पर मैंने हेडिंग दी है What is computer, तो यहाँ पर मैंने कंप्यूटर की परिभाषा तो लिखी नहीं है, लेकिन समझने के लिए बस मैंने यहाँ पर कुछ वर्ड टाइप कर दिए हैं। नीचे कंप्यूटर का फुल फॉर्म है और नीचे की साइड में हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन है और सिस्टम है, सिस्टम सॉफ्टवेयर। जैसे इसकी भी ये जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर होता है जिसमें सॉफ्टवेयर के दो प्रकार होते हैं। तो इस तरीके से मैंने कुछ हेडिंग्स बना दी है और उनके बारे में यहाँ पर लिख दिया है। मान लीजिए आप एग्जाम्पल के लिए आपको ये मान के चलना है कि यही चीज़ें लिखी गई हैं, कुछ हेडिंग्स है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर जब समझाऊंगा तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएंगी। तो सबसे पहले हम लोग जो है Reference Tab के ये जो पहला भाग है टेबल ऑफ कंटेंट, इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ कि जैसे आप जो कोई बुक खरीदते हो पढ़ने के लिए, तो उस बुक में क्या लिखा है, कौन से पेज पे क्या जानकारी दी गई है, ये सारा का सारा आपको पहले पेज पे ही मिल जाता है, जिसको टेबल ऑफ कंटेंट बोला जाता है। यानी उस बुक में जो जो चीज़ें मेन मेन हेडिंग है, जो जो पार्ट हैं, वो सारी की सारी पहले पेज पे आपको दिखाई देती हैं और किस पेज पे क्या लिखा है, कौन सा पार्ट किस पेज पे है, वो सारी चीज़ें आपको पहले ही पेज पे मिल जाती है। तो वो काम आप जो है ms word के Reference Tab से टेबल ऑफ कंटेंट पे कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे मैंने ये ई बुक बना दिया है कंप्यूटर Fundamental को लेकर के, ये मेरी हेडिंग है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर ऐड टेक्स्ट का ये जो बटन है इस पर मैं लेवल वन पे क्लिक कर दूंगा, ये मेरी हेडिंग हो जाएगी। इसी तरीके से जितने भी आपके जो है डॉक्यूमेंट, यानी जो आप फाइल बना रहे हो, जो Fundamental की ई बुक बना रहे हो या फिर कोई लेटर वगैरह लिख रहे हो, कुछ भी लिख रहे हो, उसमें अगर हेडिंग वगैरह है तो आप जो है इस तरीके से उसको हेडिंग बना लीजिए। जैसे सॉफ्टवेयर की मैंने हेडिंग बना ली यहाँ पर, और नीचे की साइड में आने के बाद जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो देखिए सॉफ्टवेयर ये मेन हेडिंग हो गई, हेडिंग के अंदर हेडिंग भी होती है, ये आपको पता होता है होगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ ये मेरी मेन हेडिंग है और यहाँ पर आने के बाद जो है मैं हेडिंग के अंदर अगर हेडिंग बनाना चाहता हूँ तो ऐड हेडिंग पे क्लिक करूँगा, लेवल टू पे क्लिक कर दूँगा, तो लेवल टू की हेडिंग कुछ इस तरीके से आ रही है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक कर दूँगा और जो है फिर से मैं ऐड टेक्स्ट पे लेवल टू की हेडिंग कर दूँगा, तो देखोगे ये अलग हेडिंग आ गई है, ठीक है, अलग अलग हेडिंग आ गई। थोड़ा सा मैं यहाँ पर एक स्पेस दे देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। इसके बाद जो है मेमोरी पर हम लोग जाएंगे, ये हमारी मेन हेडिंग है, तो मैं यहाँ पर जो है लेवल वन की हेडिंग दूंगा ताकि ये जो है हमको अच्छे से समझ में आए। यहाँ पर जो है हम लोग करते हैं इंटर बटन, थोड़ा सा नीचे की साइड में रैम मेमोरी दो प्रकार की होती है, रैम और रोम। तो इसको मैं जो है मेमोरी के अंतर्गत है तो इसको मैं जो है सब हेडिंग दे देता हूँ, यानी लेवल टू की हेडिंग दे देता हूँ इसको, और इसको भी जो है लेवल टू की हेडिंग हम यहाँ पर दे देंगे। अभी आप देखोगे कि जो जो मैं हेडिंग दे रहा हूँ कुछ इस तरीके से बन करके आ रही है, ठीक है। ये चेंज आप कहाँ से करोगे, ये जो है आपको इन होम वाले में ये जो मिल रहा है ना, यही चीज़ें आप जो है यहाँ से भी इंसर्ट करा सकते हो। जो मैं यहाँ पर रेफरेंस वाले में यहाँ से ऐड कर रहा हूँ ना, ये चीज़ आप जो है होम टैब के स्टाइल वाले में देखिए heading one, heading two, heading three करके आ रहा है, यहाँ से भी आप ऐड करा लीजिए, ठीक है। जैसे मैं नीचे ऐड करके आपको दिखाई देता हूँ, देखिए यहाँ पर मैं वन करता हूँ तो देखिए आ गया। इसी तरीके से मैं टू करता हूँ तो यहाँ पर आ गया। इस तरीके से जो आप हेडिंग बना लीजिए। नीचे की साइड में अब हमारा पेज पूरा ख़त्म हो गया है, सारी हेडिंग बन चुकी है। अभी मैं इसको करता हूँ छोटा। अभी आप देख सकते हो जितनी भी हमने हेडिंग बनाई है, सब हेडिंग बनाई है, सब ये जो है इस तरीके से यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको जो है थोड़ा मैं बड़ा करता हूँ। कंट्रोल के साथ होम बटन दबाओगे तो आप सीधे फर्स्ट पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर मैं जो है कंट्रोल के साथ इंटर बटन दबाता हूँ तो एक नया पेज इंसर्ट हो जाएगा, यानी ये पहला पेज आ गया है। अभी मैं आपको फिर से छोटा करके दिखा देता हूँ। देखिए हमारे पास चार पेज हो गए हैं और जिसमें ये कंट्रोल के साथ होम बटन प्रेस करेंगे पहला पेज आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये मान लीजिए हमारा ये सब कंटेंट है, लेकिन हम इसकी टेबल ऊपर की साइड में बनाना चाहते हैं। जिसको भी मैं ये पीडीएफ दूँ यानी ई बुक दूँ, उसको ऊपर ही समझ में आ जाएगा कि इस ई बुक में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर हमने इसको सीख लिया है। अब जो है हम टेबल ऑफ कंटेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कई प्रकार दिए गए हैं, हम इसमें से कोई भी एक ले लेंगे, इस तरीके से क्लिक करेंगे। अभी आप देखोगे यहाँ पर जो भी हमने जो है हेडिंग बनाई थी वो सारी की सारी हेडिंग यहाँ पर जो है बन करके आ चुकी है। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। हमने जो है कंटेंट लिया है, what is computer, ये हमारी हेडिंग है। इसके बाद ये भी हेडिंग है, ये है, ये है, और सब हेडिंग देख सकते हो। हेडिंग के अंदर यहाँ पर ये जो हमने हेड ऐड टेक्स्ट टू लिया था लेवल टू, तो यहाँ पर देखिए उसके अंदर आ रहा है सब हेडिंग। ये फिर, फिर, फिर से हमारी हेडिंग है, फिर उसके बाद सब हेडिंग है, फिर ये हेडिंग है। तो इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि हमारे ये जो ई बुक मैंने बनाई है इसके अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें मिलेंगी। ये मेन आपको पेज पे ही मिल जाएगा, ऐसा आपने बुक्स में भी देखा होगा। तो ये रहा हमारा टेबल ऑफ कंटेंट और ऐड टेक्स्ट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। अब बात करते हैं अपडेट टेबल के बारे में। देखिए ये तो मैंने इंसर्ट करा लिया है। अगर इसके बाद ये जो सबसे नीचे हम लोग चलते हैं, मान लीजिए यहाँ तक मैंने जो ये चीज़ लिखी है, इसके बाद भी अगर मुझे कोई चीज़ लिखनी है तो मैं यहाँ पर जो है अगर वो हेडिंग बनाता हूँ, जैसे मैं अभी इसके बाद मुझे और चीज़ें कुछ बतानी है, जैसे कि इसके बाद जो है मैं ms paint पढ़ाने वाला हूँ, ms paint लिख देते हैं, ठीक है, ms paint पढ़ाने वाला हूँ। उसके बारे में अगर मैं कुछ यहाँ पर बताना चाहूँगा तो मैं इसी को जो है यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है, और यहाँ पर जो है पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया है। ms paint के बारे में मैंने यहाँ पर मान लीजिए जानकारी दे दी है और मैं इसको हेडिंग बनाना चाहता हूँ, मैं इसको यहाँ पर जा कर के हेडिंग दे देता हूँ, ठीक है, लेवल वन। ये हेडिंग तो बन चुकी है, लेकिन अगर मैं जो है ऊपर की साइड में आता हूँ कंट्रोल के साथ होम बटन दबाने से, तो देखिए जो हमने ms paint की हेडिंग जो यहाँ पर वहाँ पर बनाई थी वो यहाँ पर नहीं आ रही है, ठीक है।
तो उस कंडीशन में हमको बस इस पर क्लिक करना होगा। इस तरीके से अपडेट टेबल का ऑप्शन मिल जाएगा, हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है अपडेट इंटायर टेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है ओके कर देंगे। तो देखोगे नीचे की साइड में ms paint करके हेडिंग आ चुकी है। यहाँ पर आपको एक चीज़ को समझना है कि जिस पेज पे हमारा जो हेडिंग है वहाँ पर ये पेज भी दिखाई दे रहा है। देखिए व्हाट इज़ कंप्यूटर टू पे है और इसके बाद ये भी टू है, ये थ्री है, इसके बाद नीचे की साइड में रैम रोम रैम और इनपुट आउटपुट जो है चार पे है और ms paint पाँच पे है। और यहाँ पर एक चीज़ और सीखने वाली बात है कि जब आप इस पर लेके जाओगे तो ये देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जा रहा है, यानी ये बोल रहा है कंट्रोल के साथ अगर आप माउस का बटन लेफ्ट वाला क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट इस पेज पर इस हेडिंग पे चले जाओगे। जैसे मैं सिस्टम सॉफ्टवेयर की हेडिंग पे जाना चाहता हूँ तो मैं कंट्रोल बटन दबाऊंगा। अभी देख सकते हो माउस पॉइंटर कैसा हाथ बन चुका है, बिल्कुल हाथ जैसा। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो देखोगे हम जो है सिस्टम सॉफ्टवेयर पे हमारा कर्सर टिमटिमाने लगा है, यहाँ पर हम आ चुके हैं। यही चीज़ जो है आप किसी पे भी लेके जाओगे ये चीज़ दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके आप जो है डायरेक्ट उस पर जा सकते हो। और ये जो है कंटेंट जो लिखा हुआ है इसको आप जो है यहाँ से चेंज भी कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कंप्यूटर फंडामेंटल, ठीक है, कंप्यूटर फंडामेंटल मैंने यहाँ पर लिख दिया है और ये मेरा टेबल ऑफ कंटेंट तैयार हो चुका है। तो यहाँ से हमारा ये पोर्शन कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं फुट नोट के बारे में। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं ये हमारे उतने काम का नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको जो है इसके अंदर लगाना है। तो हम जो है यहाँ पर ये टेबल ऑफ कंटेंट जो है इसको हटाते हैं। हटाने का तरीका क्या है कि इस पर क्लिक करिए, इस पर चले जाइए इस पर, और यहाँ से जो है रिमूव टेबल ऑफ कंटेंट लिया है, इस पर क्लिक कर देंगे तो वो हट जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इंसर्ट फुट नोट और एंड नोट के बारे में। तो देखिए फुट नोट का मतलब ये है कि ये आपके पेज के लास्ट में लगेगा, ये जो पेज है इसी के नीचे लगेगा। मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं मान लीजिए लिख देता हूँ ट्रिपल सी, क्या लिखता हूँ, ट्रिपल सी, ट्रिपल सी लिखता हूँ और यहाँ पर जो है मुझे एक फुट नोट लगाना है तो मैं इस पर रहने दूँगा यहीं पर क्लिक, और इसके बाद इस पर क्लिक कर दूँगा तो देखोगे यहाँ पर नीचे की साइड में जो है इसी पेज में जो है फुट नोट आ गया है। और ये ट्रिपल सी जो मैंने लिखा है इसका मैं फुल फार्म यहाँ पर दे दूँ, जैसे मैं लिख देता हूँ, जैसे कि देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है ट्रिपल सी का full form course on computer concept. और यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर वन करके लिखा हुआ आ रहा है और मैं जैसे ही इस पर लेके जाता हूँ तो देखोगे ऊपर की साइड में ये बन करके आ गया है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। तो यही फंडा होता है इंसर्ट फुटनोट का। आप इस तरीके से फुटनोट फुटनोट जो है इंसर्ट करा सकते हो। इसी तरीके से ये जो गैलरी है यहाँ पर जो है अगर आप फुटनोट इंसर्ट कराना चाहते हो तो इस पर क्लिक करिए। आपको जो है यहाँ पर दोबारा से इस पर क्लिक करना होगा। फिर से हम जो है नीचे की साइड में आएंगे, ये दूसरा फुटनोट है, आप यहाँ पर देख लीजिए। थोड़ा सा मैं और जो है इसको बड़ा कर देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर, और मैं यहाँ पर जो है कुछ भी लिख दूंगा वो वहाँ पर दिखाई देगा। मैं लिख देता हूँ GULAB GURU। लिखने के बाद आप ऊपर की साइड में आओगे तो देखोगे यहाँ पर जब मैं माउस लेके जाऊँगा तो वहाँ पर जो है देखिए फुटनोट जो हमने इंसर्ट कराया है वो वहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से ये फुटनोट आपको समझ में आ गया है। अब जो है हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। अब बात करते हैं इंसर्ट एंड नोट के बारे में।
तो आप जो है यहाँ पर क्लिक करके जो है इंसर्ट एंड नोट, यहाँ पर जो है एक एंड नोट इंसर्ट कर सकते हो। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप पूरे पेज के बिल्कुल लास्ट में चले जाओगे। जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, देखिए अभी हम जो है पाँचवें पेज पे आ गए हैं। यहाँ पर देखिए बिल्कुल लास्ट में, और यहाँ पर जो भी आप लिखना चाहते हो एंड नोट में वहाँ लिख दीजिए। जैसे मैं सिर्फ यहाँ पर जो है गुरु टाइप कर देता हूँ, गुरु कंप्यूटर, ठीक है, यही मैं मैं टाइप कर देता हूँ। टाइप कर दिया मैंने, कंट्रोल के साथ होम बटन दबाइए। आप ऊपर की साइड में जब आओगे तो यहाँ पर देखिए जहाँ पर हमने जो है एंड नोट जो है इंसर्ट कराया था वो देखिए सिंबल थोड़ा सा अलग बना हुआ है, जबकि फुट नोट का सिंबल अलग है। फुट नोट जो है हमारा एक दो करके आ रहा है, लेकिन एंड नोट जो है हमारा रोमन वाली गिनती आ रही है, आई की जैसा दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है एंड नोट भी इंसर्ट करा सकते हो। अगर आप जो है कहीं और इंसर्ट कराना चाहते हो तो वो भी इंसर्ट करा सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर ये बटन है नेक्स्ट फुट नोट और next end note, previous foot note और प्रीवियस एंड नोट। तो इसका मैं आपको मतलब समझा दूँ, जब आप नेक्स्ट नेक्स्ट फुट नोट पर क्लिक करोगे तो आप जो है जहाँ पर भी फुट नोट होगा उस पर पहुँच जाओगे। फिर से जो है नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आप दूसरे पे पहुँच जाओगे। इसी तरीके से प्रीवियस पे क्लिक करोगे तो आप पहले पे आ जाओगे। इसी तरीके से एंड नोट भी है, अगर आप एंड नोट पे क्लिक करोगे, एक से ज़्यादा एंड नोट बनाए हो तो आप जो है प्रीवियस और नेक्स्ट कर सकते हो। यही काम बस इसका है। अब बात करते हैं शो नोट्स के बारे में। तो इस पर क्लिक करके आप जो है फुट नोट और एंड नोट को शो करा सकते हो, मतलब देख सकते हो। बस इस पर क्लिक करोगे तो हमने जो है देखिए यहाँ पर फुट नोट पे हमने क्लिक किया था तो फुट नोट हमको दिख गया है। इसी तरीके से अगर हम जो है इस पर क्लिक कर देंगे, दोबारा से हम जो है एंड नोट पे क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो हम जो है एंड नोट पे आ जाएंगे जहाँ पर हमने एंड नोट इंसर्ट कराया था। तो यहाँ से हमारा फुट नोट वाला एरिया भी कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं इंसर्ट कैप्शन के बारे में। ये बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए। तो यहाँ से जो है हम इसको जो है ये जो फुट नोट है और एंड नोट है, अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो इस कंडीशन में आपको जो है जहाँ पर आपने लगाया है वहाँ पर आइए और यहाँ पर क्लिक करिए। इसके बाद जो है कीबोर्ड से बैक स्पेस बटन दबा दीजिए, वो जो है यहाँ से गायब हो जाएगा, यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। यहाँ से हम जो है इसे हटा देते हैं। अभी देखोगे नीचे की साइड में आने के बाद यहाँ से जो है हट चुका है। अब देखिए हम लोग बात करेंगे इंसर्ट सिटेशन के बारे में। ये बहुत ही काम का है। जैसे कि देखिए मैंने ये जो ई बुक बनाई है कंप्यूटर फंडामेंटल में, अगर मुझे जो है इसके राइट्स लेने हैं, यानी कि इस बुक को किसने बनाया है, कब बनाया था और जो है इसका पब्लिशर कौन है, ये सारी डिटेल जो है आप सिटेशन एंड बिब्लियोग्राफी के अंतर्गत ऐड कर सकते हो। कैसे ऐड करना है मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। सबसे पहले तो ये जो ऊपर की साइड में हमने पेज लिया है ये वाला, ये देखिए एक एक्स्ट्रा पेज है, इसको मैं जो है डिलीट करता हूँ। यहाँ से पेज डिलीट हो जाने के बाद मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। अभी मैं आपको समझाता हूँ इसका का, क्या काम है। देखिए इंसर्ट सिटीजन पे क्लिक करिए और यहाँ पर जो है ऐड न्यू सोर्स पे क्लिक करिए। यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा।
देखिए अभी आप ये जो बना रहे हो वो क्या है, बुक है या फिर जो है कोई आर्टिकल लिख रहे हो या फिर जो कोई रिपोर्ट तैयार कर रहे हो या वेबसाइट के लिए कुछ तैयार कर रहे हो, कोई डॉक्यूमेंट है या फिर कोई आर्ट है या फिर कोई फिल्म के लिख रहे हो या कोई इंटरव्यू है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर सोर्स दिए गए हैं। आप यहाँ से कोई भी सोर्स को जो है सेलेक्ट कर लीजिए जो आप बना रहे हो। जैसे कि मैं ई बुक बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर बुक सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद अथर का नाम लिखना है। अथर का नाम क्या है, जो भी अथर है उसका नाम टाइप करिए। जैसे कि मैं अथर हूँ गुलाब, ठीक है, गुलाब चंद मेरा नाम है और मैं इसे टाइप कर देता हूँ। ये मैं अथर हूँ और यहाँ पर टाइटल में इस बुक का टाइटल क्या है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कंप्यूटर Fundamental. क्या लिख देता हूँ, कंप्यूटर Fundamental, ठीक है, कंप्यूटर Fundamental मैंने टाइप कर दिया है। ईयर कब मैं इसे लिख रहा हूँ, हालांकि मैं 2022 में लिख रहा हूँ तो मैं यहाँ पर 2022 डाल देता हूँ या फिर 23 ही डाल देते हैं, कोई बात नहीं, आप जो भी डालना चाहो डाल सकते हो। सिटी डाल दीजिए, कहाँ से ये प्रकाशित हो रही है तो मैं यहाँ पर आजमगढ़ लिख देता हूँ, A Z A M A G R H M A G R H Azamgarh लिख दिया मैंने। और इसके बाद पब्लिशर, कौन पब्लिशर है भैया, तो यहाँ पर हम लोग डाल देंगे ये जो है GULAB Guru पब्लिशर इसके हैं। इस तरीके से आप जो है अथर की डिटेल्स डाल सकते हो। इसके बाद जो है शो ऑल बिब्लियोग्राफी फील्ड पे अगर आप क्लिक कर दोगे तो और भी फील्ड यहाँ पर दिखाई देंगी, जैसे एडिटर, वॉल्यूम, यहाँ पर क्लिक करिए, थोड़ा सा नीचे की साइड में हम लोग आते हैं। देखिए यहाँ पर जो है पेज पेज दे सकते हो, शॉर्ट टाइटल लिख सकते हो, ट्रां, ट्रांसलेटर लिख सकते हो, एडिशन, कमेंट्स वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर ऐड कर सकते हो। फिलहाल जो है हम लोग इतने से ही काम चलाएंगे, मैं आपको समझाने के लिए बता देता हूँ। इसके बाद देखिए हम जो है इसे ओके कर देंगे। जैसे ही आप ओके करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अभी आप जो है इसको डिलीट करिए, इसकी ज़रूरत नहीं है अभी हमें है। अभी जो है हमने जो यहाँ पर सिटीशन बनाया है उसको आप कहाँ पर दिखाना चाहते हो, ऊपर की साइड में या फिर नीचे की साइड में। ज़्यादातर जो है लोग इसे नीचे की साइड में ही दिखाते हैं, तो हम नीचे चले आते हैं। कंट्रोल के साथ एंड बटन दबाओगे तो एकदम बिल्कुल लास्ट पेज पे आ जाओगे। यहाँ पर जो है आपको ये जो दिया है बिब्लियोग्राफी, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है कोई भी एक स्टाइल ले लेना है। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो अभी देखोगे बिब्लियोग्राफी में वो चीज़ें आ गई है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसका फॉर्मेट जो है कुछ इस तरीके से आ रहा है, यानी यहाँ पर कुछ शॉर्ट में डिटेल दी गई है, क्या है, कहाँ से प्रकाशित हुई है, कौन सा पब्लिशर है, कब प्रकाशित हुई है, ये सारी डिटेल यहाँ पर आई है। और यहीं पर आप जो है इसी के ऊपर एक बटन देखोगे मैनेज सोर्स का है, इस बटन पर क्लिक करके जो आपने जो है यहाँ पर सिटीशन बनाया है उसको एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, या फिर जो है एक नया सिटीशन अगर बनाना चाहते हो तो न्यू कर सकते हो। एडिट पे जब आप क्लिक करोगे तो सारी डिटेल इस तरीके से आ जाएगी। जो भी आप इसमें सुधार करना चाहते हो उसे सही कर सकते हो। जैसे ये चंद पहले आ गया है तो मैं इसे हटा देता हूँ, बिल्कुल ही सिर्फ गुलाब रहने देता हूँ। एडिट करने के बाद जो है आप इसे ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद जो है जो भी आपने इसमें एडिट किया होगा, जो सुधार किया होगा वो सही हो गया होगा। आप इसको क्लोज कर दीजिए।
तो इस बटन से आप जो है इसको जो भी आपने जो है सिटीजन बनाया है उसमें एडिट वगैरह कर सकते हो। अभी देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है स्टाइल का, तो यहाँ से जो अभी आपने बिब्लियोग्राफी जो है लगाई है उसको जो है स्टाइल यहाँ से जो है बदल सकते हो। यहाँ पर क्लिक करिए, अलग अलग स्टाइल दिए गए हैं। जब आप उस पर क्लिक करोगे तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा स्टाइल यहाँ पर बदल रहा है। आप बारी बारी से जो है क्लिक करके इस पर जो है स्टाइल देख लीजिए, जो आपको पसंद आता है उसे रख लीजिए। तो यहाँ से जो है सिटेशन एंड बिब्लियोग्राफी वाला भी पार्ट हमने जो है कंप्लीट कर लिया है। अब बात करते हैं कैप्शन वाले पार्ट के बारे में। तो ये जो है हमारे फ़ोटोज़ पर काम करता है। जैसे मैं इंसर्ट कैप्शन पे लेके जाता हूँ, देखिए यहाँ पर फ़ोटो आ गया है। तो हमको जो है इसको समझने के लिए अपने डॉक्यूमेंट यानी जो हमने ये Fundamental का ई बुक तैयार किया है, इसके अंदर फ़ोटो लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो है हम फटाफट से फ़ोटो लगा लेते हैं। यहाँ पर जो है इंटर करते हैं और यहाँ पर चलते हैं इंसर्ट में और यहाँ पर जो है पिक्चर, यहाँ से जो है फ़ोटो फटाफट से हम लोग जो है ले लेते हैं। ठीक है, आपको जो है पूरा वीडियो देखना है, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उसे आपको अच्छे से समझनी है। कोई भी हम फ़ोटो एग्जांपल के ले लेते हैं, इस कंप्यूटर को ले लेते हैं। ठीक है, बारी बारी से हम लोग जो है फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। इसे मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है मैं क्लिक करता हूँ और इसके बाद जो है यहाँ पर रेफरेंस वाले में इंसर्ट कैप्शन पे जा कर के हम ये कैप्शन यहाँ पर दे देते हैं। देखिए फिगर वन करके अपने आप उठा लिया है। अगर आप जो है इसे बदलना चाहते हो तो आप जो है इस पर क्लिक करके जो भी यहाँ पर टाइप करोगे वो आ जाएगा। ठीक है, अगर आप जो है पिक्चर टाइप करना चाहते हो तो पिक्चर टाइप कर दीजिए। ये देखिए पिक्चर हमने टाइप कर दिया, ओके करिए तो देखिए पिक्चर वन करके आ गया। ठीक है, तो आप यहाँ पर भी क्लिक करके जो भी यहाँ पर होगा वो सब के सब यहाँ से जो है सेलेक्ट कर सकते हो। तो हम जो है यहाँ पर जो है फिगर ही रहने देते हैं, फिगर वन करके आ गया है। इसके बाद ओके कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर ये फिगर वन करके आ गया है। इसी तरीके से हम नीचे की साइड में आएंगे, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में क्लिक करेंगे, आ, थोड़ा सा यहाँ पर इंटर करके अगले पेज पे लेके जाएंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को और यहाँ पर जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई इमेज जो है इंसर्ट करा लेते हैं। यहाँ पर जो है हम लोग पिक्चर पे चलते हैं। तो यहाँ से हमने ली पिक्चर, इसको किया इंसर्ट और इसको यहाँ से कर लेते हैं छोटा ताकि ये छोटा हो जाए। कहाँ चला गया, ऊपर की साइड में है। यहाँ पर जो है यहाँ से कर लेते हैं इसको छोटा, और छोटा करना चाहो तो यहाँ से कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करिए इसके बगल में और यहाँ पर जो है दोबारा से रेफरेंस में जा कर के यहाँ पर जो है कैप्शन इसको ऐड कर दीजिए। फिगर टू अपने आप उठा लिया है, यहाँ पर ओके कर दीजिए, ये आ गया है। इसी तरीके से नीचे की साइड में आने के बाद अगर आप जो है यहाँ पर कोई टेबल वगैरह भी लाना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पर जो है टेबल ही ले लेता हूँ। यहाँ पर मैंने एक टेबल बना दी और यहाँ पर जो है बगल में मैंने क्लिक किया, नीचे की साइड में क्लिक कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर जाने के बाद रेफरेंस में यहाँ पर जो है कैप्शन ऐड करते हैं। यहाँ पर जो है फिगर की जगह जो है हम लोग फिगर नहीं लेंगे, टेबल है इसलिए टेबल ले लेंगे। टेबल वन करके आ गया है। यहाँ पर देखिए टेबल आ गया है। नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर जो है कोई फ़ोटो फिर से ऐड कर लेते हैं। तो इस बार हम लोग जो है क्लिप आर्ट ले लेते हैं। यहाँ पर जो है कंप्यूटर सर्च करते हैं, यहाँ पर क्लिप आर्ट आ गया है, इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर ये देखिए आ गया। यहाँ पर क्लिक करिए, इसके बगल में क्लिक करने के बाद रेफरेंस पे जाइए, यहाँ से जो है कैप्शन ऐड करिए। टेबल की जगह पे ये जो पिक्चर है इसलिए हम लोग जो है इसको फिगर सेलेक्ट करेंगे थ्री। ओके, ये फिगर थ्री आ गया है। नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर कुछ और ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर मैं टेबल ही दोबारा से इंसर्ट करा लेता हूँ। इसके बाद मैं ऊपर ही जो है कैप्शन को इंसर्ट कर लेता हूँ। इंटर बटन दबा के यहाँ पर यहाँ पर रेफरेंस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है कैप्शन करेंगे, यहाँ पर जो है टेबल। ये मैं आप सभी को प्रैक्टिकल समझाने के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है और पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना है, ठीक है। फिर से हम लोग नीचे आते हैं, यहाँ से कोई और एक पिक्चर को इंसर्ट करा लेते हैं। इसको थोड़ा सा छोटा, यहाँ पर आने के बाद जो है इस फिर से जो है यहाँ पर कैप्शन को ऐड कर देते हैं। इतना सारा कैप्शन मैंने क्यों ऐड किया है, ताकि चीज़ें आपको अच्छे समझ आए, ठीक है। ये सब मैंने ऐड कर दिया है। मैं यहाँ से इसको करता हूँ कट। सबसे पहले तो मैं आपको जो है सारी चीज़ें दिखाता हूँ। देखिए मैंने कितना यहाँ पर जो है फ़ोटो ऐड किया है, एक दो तीन चार फ़ोटो ऐड किया है और दो टेबल ऐड किए, ठीक है। अभी मैं जो है इसको करता हूँ थोड़ा सा बड़ा और सबसे ऊपर चलते हैं, कंट्रोल होम से ऊपर आ जाएंगे। फिर जो है कंट्रोल के साथ इंटर बटन दबाएंगे। यहाँ पर जो है एक नया पेज ऊपर की साइड में हमको ब्लैंक मिल जाएगा, बिल्कुल सादा, क्योंकि जिस तरीके से हमने जो है यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट बनाया था, ठीक उसी तरीके से जो है आप कैप्शन में भी इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर कर सकते हो, यानी उसकी भी टेबल बना सकते हो जितना आपने पिक्चर को सेलेक्ट किया था। यहाँ पर सेलेक्ट करिए जहाँ पर भी आपको बनाना है। इसके बाद हमारा ये तो काम समझ गए होंगे आप इसका। आप जो है टेबल ऑफ फिगर पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो फिगर लिखा हुआ है इस पर क्लिक करिए। जो भी आप ऐड कराना चाहते हो, जैसे मैं फिगर ऐड कराना चाहता हूँ तो फिगर पे क्लिक करूँगा। अगर आप जो है टेबल ऐड कराना चाहते हो तो टेबल पे क्लिक करोगे तो इस इस तरीके से स्टाइल आपको प्रीव्यू दिखाई देगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग जो है फिगर ऐड करा लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बस ओके कर देना है। तो आप देखोगे आपका जो है यहाँ पर टेबल ऑफ फिगर आ चुका है, यानी जितने भी आपने पिक्चर लिए है उन सभी का टेबल बन करके आ चुका है। फिगर वन यानी पिक्चर वन हमारी तीसरे पेज पे, पिक्चर टू चौथे पेज पे, पिक्चर थ्री जो है पाँचवें पे, पिक्चर फोर छठे पे है। कमाल की बात तो ये है कि इस पर आप क्लिक करके डायरेक्ट उस पिक्चर पे भी जा सकते हो। जैसे मैं ती, तीसरी पिक्चर पे जाना चाहता हूँ, कंट्रोल के साथ क्लिक करूँगा, इस बस इसी पे क्लिक कर दूँगा तो देखोगे यहाँ पर हम लोग जो है तीसरी पिक्चर पे यहाँ पर आ चुके हैं। कंट्रोल के साथ होम बटन दबाते हैं, हम लोग फिर से इस पे आ गए हैं। अब बात करते हैं अपडेट टेबल के बारे में। तो अपडेट टेबल ये और ये सेम काम करता है। जैसे कि आप जो है अगर आप कोई और पिक्चर इसके अंदर ऐड कराते हो तो उसका टेबल में उसका नाम ऐड कराने के लिए यहाँ पर तो वो ऐड होगा नहीं उतना जल्दी। जैसे मैं आपको प्रैक्टिकली समझा देता हूँ, नीचे की साइड में आता हूँ, यहीं पर मैं जो है एक पिक्चर ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। इंसर्ट में चलते हैं, यहाँ पर क्लिप आर्ट्स ले लेते हैं, कोई एक पिक्चर यहीं पर ले लेते हैं, इस पर कैप्शन ऐड कर देते हैं, रेफरेंस में जा कर के कैप्शन मैंने दे दिया फिगर वन करके और यहाँ पर ओके कर दिया, ठीक है। यहाँ पर पिक्चर आ गई, ठीक है। अभी मैं इसको बैक करता हूँ, लेकिन देखिए मैंने कितनी पिक्चर ली है, पाँच, लेकिन यहाँ पर चार ही आ रही है। तो मैं इस पर क्लिक कर दूँगा, टेबल अपडेट पे क्लिक कर दूँगा और इसके बाद जो है इस पर क्लिक करने के बाद ओके कर दूँगा। तो देखोगे पांचवी पिक्चर का भी यहाँ पर टेबल में नाम आ गया है। ठीक इसी तरीके से अगर आप इस पर क्लिक करोगे और यहाँ पर जो है टेबल ले लेते हो तो टेबल का भी फिगर वहाँ पर बन जाएगा। ओके करिए तो देखिए ये टेबल का भी फिगर बन गया है। दो टेबल हमने ली थी, एक पे क्लिक करिए किसी पे भी, उस पर हम डायरेक्ट यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो यहाँ से आपको इतने बटन के बारे में समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं क्रॉस रेफरेंस के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके जो भी आपने अपने ये जो ई बुक बनाई है इसके अंदर जो भी हेडिंग दी है, जो भी टेबल लिया है, जो भी फुट नोट, इन नोट, जो कुछ भी आपने इसके अंदर ऐड किया है उन सभी को जो है डायरेक्ट यहीं पर इंसर्ट करा करके आप उसे देख सकते हो। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए सभी दिया, foot note, end note, equation, picture, table, ये सब चीज़ें दी है और ऊपर की साइड में हेडिंग, बुक मार्क सब चीज़ें दी है, ठीक है। जैसे कि मैं जो है नीचे की साइड में आता हूँ और फिगर हमने जो बना मतलब ऐड किए थे इसके अंदर उस फिगर को सेलेक्ट करेंगे तो जितने भी फिगर हमने ऐड किए हैं सब आ जाएंगे। जिस भी फिगर को आप यहाँ पर इंसर्ट कराना चाहते हो उस पर इंसर्ट पे क्लिक करिए, वो आ जाएगा। दूसरे पे सेलेक्ट करके दूसरे पे क्लिक करिए, आ जाएगा। तीसरे पे क्लिक करके तीसरे पे, इसी तरीके से आपके पास जितने भी फिगर हैं उस पर क्लिक करोगे तो वो आ जाएगा। अभी हम जो है इसको क्लिक कर देते हैं, हटा देते हैं। अभी देखिए इस पर जो है हम माउस लेके जाएंगे, फिगर टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पर भी देखिए कंट्रोल के साथ इस लिंक पे क्लिक करने के बोल रहा है, यानी हम डायरेक्ट इस पर जो है क्लिक करके इस फिगर पे जा सकते हैं। ठीक इसी तरीके से जो है हम इस पर क्लिक करके हमने जितनी हेडिंग्स बनाई है उस पर हम जो है उनको इंसर्ट करा सकते हैं। देखिए सभी की सभी यहाँ पर हेडिंग आ गई है और जितना हमने टेबल बनाया है वो सभी टेबल का नाम यहाँ पर आ गया है, उन सभी को जो है इंसर्ट करा सकते हैं। अब हम लोग जो है इंडेक्स वाले भाग के बारे में बात करते हैं, मार्क एंट्री के बारे में। देखिए मार्क एंट्री को समझने से पहले आप इतना समझ लीजिए कि जब हम लोग कोई किताब पढ़ते हैं तो उसमें हमें जो भी वर्ड अच्छे लगते हैं उनको हम लोग जो है पेन से या फिर जो है हाइलाइटर से हाईलाइट करके मार्क कर देते हैं, ठीक है। ठीक इसी तरीके से ms word में भी एक सुविधा है कि आप जो है जो भी पढ़ रहे हो, जो भी चीज़ें आप इसमें अपने नोट्स में पढ़ रहे हो, जो भी चीज़ें आपको पसंद आती है आप जो है उसे मार्क कर सकते हो। मार्क कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जो है मैं डॉक्यूमेंट को मार्क करना चाहता हूँ तो मैं डॉक्यूमेंट पे क्लिक करूँगा, इसके बाद मार्क एंट्री पे क्लिक कर दूँगा। इसके बाद इस तरीके से ऑप्शन आएगा करंट पेज का, तो हम जो है इसको मार्क कर देंगे। अभी देखिए यहाँ पर जो है हम इसको क्लोज़ करते हैं पहले। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए डॉक्यूमेंट जो है मार्क हो चुका है।
और इसी तरीके से आप नीचे की साइड में जब आओगे तो ये देखिए ये जो सिंबल बन गया है ना, इसको आप कैसे हटाओगे मैं अभी बता देता हूँ, ठीक है। लेकिन हम जो है सबसे पहले और भी चीज़ों को मार्क कर लेते हैं। यहाँ पर द गैलरी को मैं मार्क कर लेता हूँ, इस पर क्लिक करूँगा, मार्क एंट्री, इसके बाद जो है मार्क, इसके बाद नीचे की साइड में आने के बाद अब आपको बैक नहीं जाना, आप यहीं से भी जो है बहुत सारी चीज़ों को मार्क कर सकते हो। बिल्डिंग बुक, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इसके बाद जो है इस पर क्लिक कर दूँगा तो ये हो जाएगा और इसके बाद मार्क कर दूँगा तो ये भी मार्क हो गया है। फिर नीचे की साइड में आने के बाद मैं है इंसर्ट टैब और जो है इंक्लूड आइटम ये जो लिखा हुआ है इसको जो है इतने वर्ड को मार्क करना चाहता हूँ तो मैं जो है इस पर क्लिक करूँगा। ये अगर यहाँ पर शो नहीं हो रहा है ना, बस इस पर क्लिक कर दिए शो हो जाएगा। फिर मैं मार्क कर दूँगा। फिर नीचे की साइड में आने के बाद मैं इतने वर्ड को जो है मार्क करना चाहता हूँ, इस पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ क्लिक कर दूँगा, ये आ जाएगा सबके सब वर्ड। इसके बाद मैं मार्क कर दूँगा। इसी तरीके से आप जो भी डॉक्यूमेंट या फिर जो भी ई बुक नोट्स जो भी पढ़ रहे हो ना, उनको जो है मार्क कर सकते हो, ठीक है। मार्क करने के बाद क्या फ़ायदा होगा मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए ये जो है सबसे पहले तो इसको हटाते हैं, यहाँ पर जाएंगे हम लोग होम पे और यहाँ पर जो ये वाला सिंबल है इस पर क्लिक कर दीजिए, वो सब हट जाएगा। अभी मार्क करने से क्या फ़ायदा होगा, आपको जो जो चीज़ें जो जो वर्ड, जैसे आप मेरे नोट्स को पढ़ रहे थे या फिर कुछ ऐसी चीज़ें पढ़ रहे हो उसमें कुछ आपको वर्ड पसंद आ गए हैं कि ये चीज़ मुझे अच्छी लग रही है और इसके बारे में मुझे जानना है, जिनको आप मार्क कर देते हो और उसके बारे में मान लीजिए आपको नहीं पता है तो मार्क करने के बाद आप जो है यहाँ पर इंसर्ट कर लीजिए, उसको बाद में उसके बारे में आप ढूंढ भी सकते हो, ठीक है। इंसर्ट कैसे कराना है, कंट्रोल के साथ इंटर बटन दबाइए, नया पेज आ जाएगा और यहाँ पर जो है मैं इंसर्ट करा के आपको दिखाता हूँ। रेफरेंस में चलते हैं, इंसर्ट इंडेक्स का ये जो बटन है इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर जो है हम लोग सिर्फ ओके कर देंगे तो जितने भी हमने मार्क किए थे ये सारे की सारी चीज़ें आप देख सकते हो। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। देखिए बिल्डिंग बुक्स को मार्क किया था, ये सब नंबर भी आ रहे हैं, दो चार छः आठ पाँच, इस तरीके से नंबर भी आ रहे हैं, ठीक है। जितने भी हमने वर्ड को जो है मार्क किया था यहाँ पर ऊपर की साइड में आ जाएंगे। इससे ये भी फ़ायदा होगा कि जब आप लंबी नोट्स बुक को पढ़ते हो उसमें से जो भी शब्द आपको समझ में नहीं आते हैं, अगर आप उसको मार्क करके इस तरीके से ला करके रख दोगे तो बाद में आप इस पर डिस्कस कर सकते हो कि इसका मतलब क्या था, ठीक है। तो ये सुविधा आपको यहाँ पर मिल जाती है। अपडेट इंडेक्स का मतलब ये है कि अगर आप जो है इसको यहाँ पर इंसर्ट करा दिए हो और फिर से आप पढ़ना स्टार्ट कर दिए हो और किसी चीज़ को और मार्क कर दिए हो और शब्दों को, तो फिर अपडेट इंडेक्स पर क्लिक करके आप जो है इसे अपडेट कर सकते हो। बस यही है। अब बात करते हैं टेबल ऑफ अथॉरिटीज़ का जो बटन है इसके बारे में, ठीक है। तो देखिए मार्क सिटीसन, ये जो है हमारा इसको मार्क करने के लिए जो हमने बिब्लियोग्राफी इंसर्ट कराई है नीचे की साइड में, अगर आप जो है उसको मार्क करना चाहते हो तो इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे मार्क करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपने अपने ये जो नोट्स बनाई है, जो बुक बनाई है, जो लेटर बनाया है, उसको एक से ज़्यादा बिब्लियोग्राफी उसके अंदर ऐड की है, मैं यहाँ पर एंड पे जाता हूँ। ये देखिए ये जो हमने बिब्लियोग्राफी ऐड की है एक से ज़्यादा अगर हमारे डॉक्यूमेंट में है, हमारे लेटर में है, यहाँ पर जो है हम इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जाएंगे मार्क सिटीशन पे, ये देखिए इस तरीके से आ गया है और यहाँ पर जो है हम मार्क कर देंगे। अब ये जो है मार्क हो चुका है, एक से ज़्यादा है तो एक से ज़्यादा आप मार्क कर लीजिए। ये जो सिंबल आ रहा है मैंने आपको बताया होम पे जा कर के यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, हट जाएगा। जहाँ पर भी आप जो है अपने बिब्लियोग्राफी को मार्क किए हो उसको लाना चाहते हो तो वहाँ पर आपको आ जाना है। इसके बाद जो है रेफरेंस पे जाना है और यहाँ पर टेबल उसी तरीके से आप जो है बना सकते हो। यहाँ पर मैं क्लिक कर दूँगा, इसके बाद इस तरीके से ऑप्शन आएगा, यहाँ पर मैं ओके कर दूँगा तो देखोगे इस तरीके से बिब्लियोग्राफी की हमारी टेबल आ चुकी है। और आप यहाँ पर देखोगे कि बिब्लियोग्राफी लिखा हुआ है और ये पाँचवें पेज पर है बिब्लियोग्राफी हमारी, यहाँ पर ये भी दिखाया गया है। आप जो है जब इस पर लेके जाओगे अपने माउस को और इस पर क्लिक करोगे तो इसको चेंज भी कर सकते हो, ये जो लिखा हुआ है, ठीक है। तो यही काम इसका है, अपडेट टेबल का क्लिक करके अगर आपने एक से ज़्यादा बिब्लियोग्राफी बनाई थी उसको यहाँ पर अपडेट कर सकते हो। तो इनका ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं होता है, फ़िलहाल मैंने बता ही दिया है आप सभी को कैसे इस्तेमाल करना है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैंने Reference Tab के बारे में एक एक बटन की पूरी कंप्लीट जानकारी आपको बताई है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए और चैनल पर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।